पॉलिटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। संविधान की इस विकास यात्रा में आज हम central and state council of minister की सीरीज़ में आगे बढ़ेंगे। हमने आपको इस पर दो लेक्चर डिलीवर किए, जिसमें हमने आपको बहुत ही गहराई में ये बताया कि भाई council of minister and prime minister का रिलेशनशिप क्या है, फिर council of minister headed by prime minister का प्रेसिडेंट के साथ रिलेशनशिप क्या है और इनका पार्लियामेंट के साथ रिलेशनशिप क्या है। हमने एक एक एस्पेक्ट को ये बताया कि क्यों पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी is very important, क्यों पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो एडवाइस दी जाती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा प्रेसिडेंट को, वो किसी कोर्ट में भी इंक्वायर नहीं हो सकती है। हमने आपको बताया कि क्यों पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एक इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है टुवर्ड्स प्रेसिडेंट, और वो क्यों जिम्मेदार है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंश्योर करने के लिए। तो हर एस्पेक्ट में हमने आपको क्लियर बताया जो जो भी पॉइंट्स इसके रिलेटेड बनते थे। आज हम आगे बढ़ रहे हैं और इसी में अब हम आगे बढ़ते हुए ये देख रहे हैं कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की कॉम्पोजिशन क्या है। देखिए, जब हम Central Council Of Ministers पढ़ रहे हैं, exact state council of minister में सेम चीज़ें हैं, बस वहाँ पर वर्ड स्टेट आ जाएगा, प्राइम मिनिस्टर की जगह वर्ड वहाँ पर चीफ मिनिस्टर आ जाएगा और मिनिस्ट्रीज़ की जगह पर वहाँ पर वर्ड डिपार्टमेंट हो जाएगा। जैसे सेंट्रल लेवल पर, यूनियन लेवल पे होम मिनिस्ट्री होती है, फाइनेंस मिनिस्ट्री होती है, और जितनी भी तरह की मिनिस्ट्रीज़ हैं, स्टेट लेवल पे मिनिस्ट्रीज़ नहीं होती, डिपार्टमेंट्स होते हैं। जैसे होम डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, इस तरह से वर्ड डिपार्टमेंट यूज़ होता है। ये आपको ऑलवेज याद रखना है, यहाँ पे मिनिस्ट्रीज़ वर्ड यूज़ नहीं होता है। ओके, तो इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं स्टेट लेवल पर। जैसे मान लीजिए कि मनप्रीत सिंह बादल पंजाब में फाइनेंस मिनिस्टर हैं, बट वो कौन सा डिपार्टमेंट हैंडल कर रहे हैं? It is the finance department. Finance ministry नहीं है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है। बट निर्मला सीतारमन देश की वित्त मंत्री हैं और वो कौन सा डिपार्टमेंट होल्ड कर रही हैं? फाइनेंस मिनिस्ट्री। वो कोई फाइनेंस डिपार्टमेंट होल्ड नहीं कर रही, वो मिनिस्ट्री होल्ड कर रही है। ये एक अंतर है। इसके अलावा जहाँ प्रेसिडेंट वर्ड यूज़ है वहाँ स्टेट में गवर्नर वर्ड यूज़ हो जाएगा। Everest everything will remain same. Okay, तो अब हम पढ़ते हैं Central Council Of Ministers की कॉम्पोजिशन के बारे में। देखिए, जब हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की कॉम्पोजिशन के बारे में जिक्र करते हैं तो ये किसी तरह से कॉन्स्टिट्यूशन में उस लेवल पर चीज़ें गिवन नहीं हैं कि भाई किस किस तरह के मिनिस्टर होंगे, लेकिन जो transaction for the business rules होते हैं, जो आप बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस मतलब कि जो पार्लियामेंट का काम हो रहा है सारा, उसके तहत जो रूल्स बनते हैं उन्हें हम rules for the business of the house कहते हैं। उसके तहत आप चीज़ों को परिभाषित करते हैं कि किस किस तरह के मिनिस्टर होंगे, पहला एस्पेक्ट। दूसरा, ये जो अलग-अलग तरह के मिनिस्टर्स हैं ये कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं आए, ये पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस से आए हैं, यानी कि पार्लियामेंट्री सिस्टम में ऐसे मिनिस्टर्स होते हैं, तो ये कन्वेंशन ही एक बन गई। उस कन्वेंशन के तहत ये मिनिस्टर्स की कैटेगरी आपके सामने उभर करके आई, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में तो आर्टिकल 74 और 75 में क्लियरली मिनिस्टर्स की बात हुई है और उसमें यही कहा है कि council of minister headed by the prime minister जो है वो गाइड, एड एंड एडवाइस करेगी प्रेसिडेंट को, और 75 में ये कहा है कि प्रेसिडेंट जो है वो प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर्स को अपॉइंट करेंगे। ये दो ही आर्टिकल हैं, 74 और 75। इसके बाद जो आपने अलग-अलग नेम दे रखे हैं वो आपने उन्हें डिस्क्राइब किया है, आपने उनकी लेबलिंग की है कि कौन से मिनिस्टर का क्या काम है, किस कैटेगरी में आप डाल रहे हैं, उसके हिसाब से हमारे सामने ये मिनिस्टर्स आते हैं। इन मिनिस्टर्स के नेम से इनकी कैटेगरी, इनका रैंक, इनका एमोल्यूमेंट, इनकी पावर्स, इनके अलाउंसेस का फ़र्क पता लगता है कि रैंक का डिफरेंस क्या है, एमोल्यूमेंट्स का डिफरेंस क्या है, पावर्स का डिफरेंस क्या है। हमारी कंट्री में पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव स्फेयर में राजनीति प्रशासनिक तौर पर जो सबसे डोमिनेंट सिस्टम है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। ये एक इंस्टीट्यूशन बहुत बड़ा है, इसमें मिनिस्टर्स वर्ड यूज़ हुआ है। कॉन्स्टिट्यूशन ने ऐसे cabinet minister, minister of state, deputy minister जैसी चीज़ें डिस्क्राइब नहीं की हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ने सिंपली मिनिस्टर डिस्क्राइब किया है। लेकिन पूरे वर्ल्ड लेवल पे पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस जो होती हैं, जो पार्लियामेंट का रीति रिवाज है, उसके तहत जो उभर करके आता है कि मिनिस्टर्स को इस तरह से कैटेगराइज किया जाता है, तो उस लेवल पे कैटेगराइजेशन की। इसलिए 1991 में चौधरी देवीलाल जब डिप्टी पीएम बने थे, उनकी उस पोजीशन को चैलेंज किया गया था कि भाई किसी तरह की कोई डिप्टी पीएम की ओथ है नहीं, तो फिर चौधरी देवीलाल डिप्टी पीएम कैसे रह सकते हैं बिना ओथ के। तब कोर्ट ने यह डिसीजन दिया। मैंने आपको कल भी समझाया कि उस एक मिनिस्टर को कैसे डिस्क्राइब किया जा रहा है, ये तो एक पॉलिटिकल डिसीजन हो सकता है, क्योंकि deputy PM is a clearly political position. आप उसे कैसे डिस्क्राइब कर रहे हैं, it is the choice of the prime minister, वो डिस्क्राइब हो रहे हैं। ओथ वो बीइंग मिनिस्टर ले रहे हैं और मिनिस्टर की ओथ गिवन है। तो मैंने आपको बताया भी था कि मिनिस्टर्स एंड प्राइम मिनिस्टर की ओथ में कोई डिफरेंस नहीं है, क्योंकि prime minister in itself is a minister, other ministers are in it are themself minister. Okay, ये सब मिनिस्टर हैं। क्लियर हो गई बात? अब वो मिनिस्टर्स में सबसे प्राइम है तो वो प्राइम मिनिस्टर। तो जैसे जो सुप्रीम गवर्निंग अथॉरिटी है हमारी कंट्री की, it is the prime minister. Rest other you can observe defence minister, external affairs minister, finance minister, home minister, agriculture minister, rural development, urban development, industrial development, इस तरह से अलग-अलग टाइप के आपको मिनिस्टर्स मिलते हैं। ये आपने उनको डिस्क्राइब किया उनके पोर्टफोलियो के हिसाब से। कॉन्स्टिट्यूशन के लिए वो मिनिस्टर्स हैं। ऑल मिनिस्टर्स, अगर ये कैटेगराइजेशन कॉन्स्टिट्यूशन में होती तो फिर हो सकता था हो सकता था कि कोई मिनिस्टर ज़्यादा हो, कोई मिनिस्टर कम हो, कोई ज़्यादा हो जाए, कोई कम हो जाए, इनइक्वलिटीज़ आ सकती थी ना। ये हमें ऐसा लगता है कि ये मिनिस्टर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये मिनिस्टर कम स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि हो सकता है कि किसी को जो आपने काम दिया है उसका जुरिस्डिक्शन इतना वाइड है, प्लस वो पब्लिक कनेक्शन इतने ज़्यादा रखता है कि इसकी वजह से वो हमें इन्फ्लुएंशियल ज़्यादा लगता है। जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के comparatively always superintendent of police जो है वो ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल लगेगा, क्योंकि एक तो उसका सीधा कनेक्ट है लोगों के साथ, वो फील्ड है उनकी, एक फॉर फोर्स उनके पास रहती है। लेकिन अगर आप देखें तो रोल वाइज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के रोल्स कहीं वाइडर हैं, कहीं ज़्यादा हैं। तो इस तरह से ये हमारा परसेप्शन होता है कि ये मंत्री बड़ा ताकतवर है या वो मंत्री बड़ा। कैबिनेट में ऑल मिनिस्टर्स आर इक्वल, ये बराबर रहते हैं। आई बात समझ में? ये और उनमें से प्राइमस इंटर पेरेस एक है मिनिस्टर, वो that is the prime minister. तो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कैटेगराइजेशन नहीं है। पार्लियामेंट्री कन्वेंशन के according to describe the roles और to allocate the portfolios in a neat and clear manner, आपने उनको डिस्क्रिप्टिव नेम, डिस्क्रिप्टिव रोल्स के अकॉर्डिंग दे रखे हैं। That is the defence, the home, the other ministers. बात क्लियर हुई? उस हिसाब से फिर आपके पास ये कैटेगरीज आती हैं। तीन categories are there, that is the cabinet minister, the minister of state and the deputy minister. This is the last one category, that is the parliamentary secretaries, जो 1967 जवाहरलाल नेहरू के बाद से ये फिर कभी भी नहीं बने। 1967 में तो जवाहरलाल नेहरू तो पहले डेथ कर गए, बट ये जवाहरलाल नेहरू के समय में ये बने, उसके बाद ये नहीं बने, except the starting years of the Rajiv Gandhi. Parliamentary secretaries नहीं बनाए जाते हैं, बट पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज स्टिल एक टाइप ऑफ मिनिस्टर्स हैं, एग्जिस्ट करता है, ऐसी भी कैटेगरी एक एग्जिस्ट करती है। ओके, तो ये चार कैटेगरी एग्जिस्ट करती है। इसको समझने की कोशिश करते हैं कि इनका सिस्टम क्या है। देखो अच्छे से अंडरस्टैंड करो। देखो मेन एस्पेक्ट ये है कि एक प्राइम मिनिस्टर हमने सेलेक्ट किए हैं। अब ये प्राइम मिनिस्टर को मल्टीपल रोल प्ले करने हैं कंट्री लेवल पर। उसमें से सपोज कीजिए कि इन्हें एजुकेशन को सर्व करना है प्राइम मिनिस्टर को, और एजुकेशन के लिए मान लीजिए एजुकेशन मिनिस्ट्री, उसका नाम बदल दिया HRD, human resource development ministry, HRD. तो प्राइम मिनिस्टर ने ये एचआरडी मिनिस्ट्री के लिए एक मेन जो मिनिस्टर अपॉइंट किए हैं, तो प्राइम मिनिस्टर का सपोज कीजिए ये सारा का सारा एरिया है, प्राइम मिनिस्टर का ही सारा एरिया है, उन्हीं को काम करना है सारा। तो उन्होंने यहाँ पर बैठ करके अपना ये सारा कामकाज बांट दिया है। जैसे एक बड़े से दफ्तर में जाते हैं तो छोटे छोटे केबिन्स दिखते हैं ना, हर केबिन में बैठा हुआ एक पर्सन एक काम कर रहा है, तो कैबिनेट्स बन गए। कैबिन मने कैबिनेट्स बन गए, और उसमें बैठा हुआ एक एक पर्सन उस कैबिनेट का चेयरपर्सन है, यानी कि कैबिनेट मिनिस्टर है। तो एक कैबिन, ये इस ये कैबिन था पूरा, इसमें बैठा हुआ एक कैबिनेट मिनिस्टर, इसमें बैठा एक कैबिनेट मिनिस्टर, इसमें बैठा एक कैबिनेट मिनिस्टर, इसमें बैठा एक cabinet minister. All in all ये पूरा का पूरा एक लार्जर कैबिनेट है, वो पीएम के लिए है, है ना।
Yes sir.
तो इस तरह से कैबिनेट्स बन गए। इसी तरह से अब ये काम है एचआरडी, तो ये एक कैबिन है, जैसे cabin number one, okay, human resource development. तो इसको हेड कर रहे हैं एक minister, that is the cabinet minister. और कैबिनेट मिनिस्टर की आगे हेल्प करने के लिए, उनको सपोर्ट करने के लिए two ministers are there, that is the minister of state and that is the deputy minister. तो ऑल इन ऑल इस एचआरडी नाम के एक कैबिनेट में three ministers are there, cabinet minister, minister of state and deputy minister. तो ये तीन मिनिस्टर्स हैं एक कैबिनेट के अंदर, और वो कैबिनेट कौन सी मिनिस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है? That is the HRD ministry, human resource development ministry. Okay, तो एक कैबिनेट और उसके अंदर मिनिस्टर्स कितने? तीन। एक कैबिनेट और उसमें मिनिस्टर कितने? तीन। तो जब सिर्फ बात होगी कैबिनेट लेवल पे तो बात करेंगे कैबिनेट मिनिस्टर की, लेकिन जब ऑल इन ऑल तीनों को जोड़ लेंगे इस मिनिस्ट्री से, फिर इसी तरह से तीनों और दूसरी मिनिस्ट्री से, तीनों और तीसरी मिनिस्ट्री से, तीनों और चौथी मिनिस्ट्री से, तो फिर ये सारे मिलके बनेंगे council of minister, Council of minister.
Yes sir.
लेकिन जब हर मिनिस्ट्री से हम सिर्फ cabinet minister, cabinet minister, cabinet minister, cabinet minister उठाएँगे तो वो हो जाएगी कैबिनेट की मीटिंग। तो जब हर मिनिस्ट्री के तीनों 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 मिनिस्टर आएँगे तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, वो होगी मंत्री परिषद। लेकिन जब हर मिनिस्ट्री से सिर्फ सिर्फ कैबिनेट का मिनिस्टर ही आएगा, उस कैबिनेट का जो मेन मिनिस्टर है वही आएगा, तो वो हो जाएगा मंत्रिमंडल। तो मंत्री परिषद और मंत्रिमंडल। तो आप सुनते होंगे आज मंत्रिमंडल की बैठक हुई, यानी कि आज कैबिनेट की मीटिंग हुई, और आपने कभी नहीं सुना होगा कि आज मंत्री परिषद की मीटिंग हुई। ऐसा सुना? आपने ये सुना होगा कि मंत्रिमंडल का लिया हुआ ये फैसला मंत्री परिषद तक जाएगा, मंत्रिमंडल का ये लिया हुआ फैसला मंत्री परिषद के द्वारा लागू किया जाएगा। मंत्रिमंडल फैसला लेता है, मंत्री परिषद की तो कभी मीटिंग होती नहीं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मीट नहीं करती है, कैबिनेट मीट करती है। आई बात समझ में? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं बैठती, मिलती नहीं। क्यों बैठने की ज़रूरत है उसको? वाई? जब ये कैबिनेट की मीटिंग हो गई और हर कैबिनेट मिनिस्टर वापस अपनी मिनिस्ट्री में जाके इन मिनिस्टर ऑफ स्टेट और डिप्टी मिनिस्टर को कम्युनिकेट कर देगा, तो इस तरह से वाया एवरी कैबिनेट मिनिस्टर हर मिनिस्टर ऑफ स्टेट और हर डिप्टी मिनिस्टर तक वो डिसीजन कम्युनिकेट हो जाएगा। तो फिर कैबिनेट से निकला डिसीजन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तक पहुँच गया ना, क्योंकि हर मिनिस्ट्री के तीनों तीनों मिनिस्टर जोड़ ले तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बन जाता है ना।
इसलिए कभी कंफ्यूज नहीं होता। मीटिंग्स कैबिनेट की होती हैं, फैसले लागू करने का काम ज़मीन पे वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का होता है, क्योंकि एक मंत्रालय से जुड़ा हुआ काम वो अकेले कैबिनेट मिनिस्टर नहीं करेगा। कैबिनेट मिनिस्टर फैसले लेने के लिए कैबिनेट की मीटिंग में ज़रूर जाएगा, लेकिन वो फैसला फिर ज़मीन पर लागू करने का काम cabinet minister plus minister of state plus deputy minister मिल करके करेंगे। इसलिए implementation body is the council of minister, decision making body is the cabinet. तो फिर मीटिंग बॉडी कौन सी हुई? कैबिनेट। इसलिए तो वही डिसीजन ले रही है ना। और इम्प्लीमेंटेशन बॉडी कौन सी हुई? बड़े इंटेलिजेंट हो तुम लोग यार। हल्का सा समझाता हूँ, इतना समझ जाते हो, मुझे डर लगता है कि मुझे ही ना समझा दो। ये कहानी सबको समझ आई है? ओके, आगे बढ़े। तो ये तीन तरह के मिनिस्टर्स हैं। हाँ, अब इनके बारे में चर्चा कर लेते हैं नवदीप। जैसे सबसे पहले नवदीप टॉप पोजीशन पे फर्स्ट रैंक पे आ जाते हैं कैबिनेट मिनिस्टर। कैबिनेट मिनिस्टर जो होते हैं नवदीप, हम उनके बारे में जिक्र कर लेते हैं कि जो कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं वो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है कैबिनेट हमारी कंट्री में। Cabinet is the highest decision making authority in this country. Cabinet is the cabinet ministers और the cabinet you can say the chief policy formulating body of the central government. सबसे सर्वोच्च निर्णय लेने वाली जो संस्था हमारी कंट्री में है पॉलिसी से रिलेटेड, कानून से related, it is the cabinet. Okay, सबसे सर्वोच्च संस्था कानून बनाने वाली जो है वो पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट संसद is the supreme law making body. लेकिन क्या लॉ बनाना है, किस दिशा में बनाना है, वो सारा कुछ पहले चर्चा कैबिनेट में होता है। कैबिनेट फिर उसको स्वीकृति देता है, यानी कि मंत्रिमंडल, जैसे मान लीजिए फार्म लॉज आए, उसके तहत पहले ड्राफ्ट बिल बना होगा, यानी कि फार्म लॉज आए उसके लिए पहले तो कैबिनेट की मीटिंग में एक प्रपोजल आया होगा। कैबिनेट मने the meet, cabinet मने the meeting headed by the prime minister, meeting attended by the ministers and headed by the prime minister. और कौन से मिनिस्टर्स ने मीटिंग अटेंड की? The cabinet ministers. तो एक प्राइम मिनिस्टर होते हैं और पंद्रह से बीस उसके मंत्री होते हैं। ये हो गया मंत्रिमंडल। मंडल, क्योंकि हमने एक बड़े बॉक्स में छोटे-छोटे मंडल बनाए थे ना, तो मंडल। तो इस तरह से अब उस कैबिनेट मीटिंग में एक प्रपोजल आया कि हमें तीन फार्म पर लॉज लेकर के आने हैं, हमें लॉ बनाना है। उसके लिए प्रपोजल प्रेजेंट हुआ उस कैबिनेट में। फिर कैबिनेट ने उसके ऊपर चर्चा की विस्तार में। सारा कुछ करने के बाद अब एक बिल प्रिपेयर हुआ जिसे हम ड्राफ्ट बिल कहेंगे। कैबिनेट ने उस फैसले को मंजूरी दे दी, फिर एक ड्राफ्ट बिल प्रिपेयर हो गया। इसमें सभी कैबिनेट कैबिनेट मिनिस्टर को फैसला आगे लेके गए, सभी मिनिस्टर ऑफ स्टेट, सभी डिप्टी मिनिस्टर्स तक वो गया, सबने अपना अपना इनपुट दिया जैसे काम हुआ, और फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री इस फैसले के साथ जुड़ गई।
कैबिनेट में सारा फैसला हुआ था। अब कैबिनेट में जब ये हो गया तो अब ये कहा गया एग्रीकल्चर मिनिस्टर को कि ठीक है, परसों लोकसभा में या राज्यसभा में आप ये जो हमने बिल ड्राफ्ट किया है, इस ड्राफ्ट बिल को पुटअप कर दीजिए, प्रेजेंट कर दीजिए। तो कैबिनेट मिनिस्टर उस ड्राफ्ट बिल को पुटअप कर देंगे राज्यसभा या लोकसभा में। फिर वो राज्यसभा में अगर प्रेजेंट किया गया तो पहले राज्यसभा में पास होगा, फिर लोकसभा में जाएगा, फिर लोकसभा में पास होगा, राष्ट्रपति के पास जाएगा, उनकी स्वीकृति प्राप्त कर लेगा तो वो बिल बिल से कानून हो जाएगा, वो बिल से लॉ हो जाएगा, माने कि एक एक्ट हो जाएगा जो कानून को जन्म दे देगा।
Yes
आई बात समझ में? तो सुप्रीम लॉ मेकिंग बॉडी कौन हुई? पार्लियामेंट।
parliament
लेकिन ये लॉ बने इसके लिए डिसीजन किसने लिया? कैबिनेट।
cabinet
तो सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी कौन हुई?
cabinet
cabinet. और मैंने अभी यहाँ पर वही लिखा है, the supreme decision making body, the highest decision making body.
yes sir yes sir
Okay, यहाँ पर ऐसे वर्ड्स को कभी कंफ्यूज नहीं करते हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट डिसीजंस नहीं लेता है, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स देता है। सुप्रीम जस्टिस डिस्पेंस करने वाली बॉडी कौन सी है? It is the Supreme Court. वो जस्टिस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। निर्णय लेने का काम एग्जीक्यूटिव का होता है, क्योंकि हमने उसे कार्यकारिणी कहा है हिंदी में, तो कार्य करने से रिलेटेड निर्णय लिए जाते हैं ना, है ना।
yes sir
सुप्रीम कोर्ट भी एग्जीक्यूटिव को कहेगा या सजेस्ट करेगा, फिर फाइनली निर्णय एग्जीक्यूटिव लेगी, वो काम करेगी। आई बात समझ? कई बार सुप्रीम कोर्ट कुछ निर्णय सीधे ले लेते हैं, उसके तहत वो कुछ अथॉरिटीज़ को डायरेक्टली ही गाइड कर देते हैं कि आपको ये करना है। चलिए, वो उनका एक एक्स्ट्रा पावर के अंदर काउंट होता है। मेजॉरली सुप्रीम कोर्ट का रोल है जस्टिस डिस्पेंस करना, वो फैसले देते हैं, वो जजमेंट्स देते हैं। पार्लियामेंट कानून देती है और एग्जीक्यूटिव निर्णय लेते हैं, डिसीजन मेकिंग बॉडी है। एग्जीक्यूटिव का मतलब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कैबिनेट की, तो cabinet is the highest decision making body in the country. Okay, फिर लॉ बनते हैं। ये बात क्लियर हुई? तो फिर वो cabinet highest decision making body है, कैबिनेट ही चीफ, सबसे प्रमुख पॉलिसी फॉर्मुलेटिंग बॉडी है सेंट्रल गवर्नमेंट की। तो केंद्र सरकार में, तो केंद्र सरकार में तो सारा आ जाएगा ना, क्या आ जाएगा? केंद्र सरकार की जब बात करते हैं तो शासन प्रशासन दोनों आ जाते हैं। आई बात समझ में? सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट द गवर्नेंस, कि आपका शासन कैसा है। The second is the administration, जिसके वाया वो शासन लोगों तक पहुंचेगा। सही बात है। तो शासन प्रशासन दोनों ही आते हैं। गवर्नेंस गुड है या बैड है, इस पे डिपेंड करेगा कि एडमिनिस्ट्रेशन कैसा बिहेव करती है।
कर रहे
If you are having good governance, you are doing good शासन, then the ultimately the administration like Administration be like very good और वेरी बैड। अगर वो बैड है गवर्नेंस तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन बैड है, अगर गवर्नेंस गुड है तो एडमिनिस्ट्रेशन भी गुड हो जाएगा।
बैड हो जाएँगे। गुड हो जाएगी।
कई बार ऐसा होता है एडमिनिस-, गवर्नेंस गुड है बट एडमिनिस्ट्रेशन बैड चल रही है, इसलिए वो गुड गवर्नेंस लोगों तक नहीं पहुंच पा रही। तो इसमें हम अ, फिर ये कहते हैं कि पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन में वीकनेसेस हैं।
वीकनेसेस हैं।
मोस्टली हम सफ़र करते हैं ना इन चीज़ों से कि पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। कई बार क्या होता है कि laws are very good and the parliament is very good, parliament is very good, governance is not good, तो laws are very good but क्योंकि सुशासन ही नहीं है, गवर्नेंस ही गुड नहीं है, तो वो फिर ज़मीन तक कैसे पहुंचेगा, फिर एडमिनिस्ट्रेशन भी वैसा ही है, है ना। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हमारी कंट्री में डेलीगेटेड सिस्टम ऑफ अथॉरिटी चलता है। डेलीगेटेड सिस्टम ऑफ अथॉरिटी का मतलब समझिए, मैं अभी बताता हूँ। देखिए, डेलीगेटेड लॉ मेकिंग होती है, वो क्या होता है, हमारी कंट्री में पार्लियामेंट के अंदर मेनली एक लॉ बन जाता है। ये बहुत ही जनरलाइज, बहुत ही जनरलाइज और आप कह सकते हैं कि एक मोटा मोटा सा मसौदा होता है कि क्या है, क्या होना है। ये प्रिंसिपल सेट कर देता है, ये बॉडी सेटल कर देता है, ये एम सेटल कर देता है, प्रोसेस सेटल कर देता है, ऑब्जेक्टिव सेटल कर देता है कि ऐसे करना है अपन को, ये उद्देश्य प्राप्त करना है, ये तरीका फॉलो करना है, ये ये लाभ देने हैं, ये ये पेनल्टी होगी, ये ये इम्पेलमेंट होगा, सारी ये बातें बता देता। लेकिन छोटे-छोटे बिल्कुल बारीक बारीक रूल्स बनाने का काम, बारीक बारीक रूल्स बनाने का काम, पेनल्टी का अमाउंट डिसाइड करना, ये सारी बातें कि कितनी पेनल्टी कितनी अमाउंट होगी। जैसे अब आप देखें तो चालान चार सौ रुपये से बढ़ के आठ सौ हो जाएगा, आठ सौ से बारह सौ। अब इसके लिए थोड़ा ना पार्लियामेंट में लॉ पास करने बैठ जाते हैं। आई बात समझ? मोटर व्हीकल एक्ट आया, उसके तहत परिवर्तन हुए, चालान बढ़े, लेकिन ये सब कुछ क्या हो रहा है, एग्जीक्यूटिव के लेवल पर हो रहा है। तो मतलब पार्लियामेंट एक बड़ा लॉ बनाती है जिसके तहत वो एग्जीक्यूटिव यानी कि कार्यकारिणी यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और सही मायने में कैबिनेट को ऑथोराइज कर देती है कि अब detail minute rule making, minute policy making आपको करना है, तो फिर वो वो करते हैं। आई बात समझ में? ये भी बहुत बड़ा काम होता है। जैसे कि, अ, सिंपल एस्पेक्ट यहाँ पर लेकर के चलें, अ, एक मोटर व्हीकल एक्ट है और उस मोटर व्हीकल के एक्ट के तहत है कि इतने बरस से ऊपर आप अगर होंगे तो ही गाड़ी चला सकते हैं, आपको ट्रैफिक रूल्स का फॉलो करना है, इतना होगा। अब उसको छोटे-छोटे नियमों में परिवर्तित करना कि ट्रायल कैसे कैसे होंगे आपके, जब आप आरटीओ ऑफिस जाएंगे अप्लाई करेंगे तो आपका ट्रायल होगा, ट्रायल में क्या-क्या टेस्ट होगा, क्या-क्या चेक होगा, ये तो फिर बहुत माइन्यूट रूल्स हो गए, मतलब पूरी डिटेलिंग हो गई उसकी। ये सारा कुछ डेलीगेटेड हो गया, यानी कि उस लॉ ने ये रूल मेकिंग की पावर डेलीगेट कर दी एग्जीक्यूटिव को। Now the executive will play its role, it is you can say the delegated system of law making.
Law making.
डेलीगेटेड अथॉरिटी है अपनी कंट्री में। ओके, एक के द्वारा दूसरे को अधिकार डेलीगेट कर देना। ओके, तो ये डेलीगेटेड सिस्टम हमारी कंट्री में फॉलो होता है। आपने एक, अ, बड़ा एक्ट बना दिया मनरेगा। अब मनरेगा के तहत आपने सिस्टम डेवलप कर दिया। अब ये एग्जीक्यूटिव पे है कि वो काम आइडेंटिफाई करे कि क्या बनना है, कुएँ बनने हैं या सड़कें बननी हैं या पौधारोपण करना है या नहरों का विकास करना है, काम कैसे हों, आइडेंटिफिकेशन कैसे करनी है काम की, आ, किस मोड के वाया पेमेंट्स करनी है, किस, कितने दिन में पेमेंट का भुगतान होना, सारा फिर माइन्यूट रूल मेकिंग होगी, माइन्यूट डिटेलिंग, कौन से पंचायत घर चुने जाएँगे, बेनिफिशियरी को आइडेंटिफाई करना, बहुत डिटेल में जाता है। फिर ये, ये you can not do in the parliament. आई बस पार्लियामेंट में एक लॉ बन जाता है, एक प्रॉपर प्रोसेस मिल जाता है, उसकी आत्मा मिल जाती है कि इस दिशा में चलना है, सबको काम मिलना है, सबको भोजन मिलना है, इस तरह के लॉ बन जाते हैं, फिर उसकी डिटेलिंग होती है पूरी। आई बात समझ में? तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि चीफ पॉलिसी फॉर्मुलेटिंग बॉडी भी इट इज़ द कैबिनेट। सभी जो पॉलिसीज बनेंगी देश के स्तर पर, नीतियाँ, देखिए कानून बन जाता है, फिर कानून के आधार पर नीति बनती है। समझ आई? आपने कानून बना लिया, अब उस कानून के आधार पर नीति, जैसे कि आपने एक कानून बना दिया राइट टू एजुकेशन एक्ट, ये तो हो गया आपका एक्ट। अब आपको एजुकेशन पॉलिसी भी तो बनानी है ना, अब उस एजुकेशन एक्ट को सर्व करना है ना, we need to form education policy. शिक्षा की नीति भी तो चाहिए। शिक्षा का कानून बना दिया अच्छी बात है, शिक्षा नीति को कौन करेगा? लेकिन शिक्षा कानून ने अधिकार दिया शिक्षा नीति का, तो आपने शिक्षा नीति बनाई। अब आई बात समझ में? तो ये पूरी कंट्री में चीफ पॉलिसी फॉर्मुलेटिंग बॉडी कौन है सेंट्रल गवर्नमेंट की? It is the cabinet. मैंने अभी बताया सेंट्रल गवर्नमेंट में there is a governance and there is administration, there is a governance, there is administration. When you are talking about the administration, somewhere you are talking about the working branch of the cabinet. You are talking about the working branch of the cabinet. When you are talking about the governance, you are talking about the ideals, the objectives, the aim and the principles of the particular cabinet holders or the cabinet. When you are talking about the lecturer, when you are talking about the lecturer, when you are talking about the, about the teacher, you are talking about me in a working capacity, that Harpreet sir, sir will teach us the lecture. Okay. When you are talking about the quality of the clo-, class, then you will talk about the quality aspects of the Harpreet sir. You are saying that he is very disciplined, you are saying that he is very punctual, you are saying that he is hardworking, you are saying that he is, he is very precise in the lectures. मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ नहीं कर रहा, मैं आपको अंतर समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि that side is same person is there, but that side is the governance side.
It is very responsive governance, it is very, uh, people friendly, it is very law abiding. It is a, you are talking about the objectives, the aim, the ideals, the qualities or the other aspects. When you are talking about the administration, you are talking about the practical apparatus, you are talking about the effective machinery, you are talking about the workman on the ground. It is the prasashan. First you are talking about the sashan. It is the sarkar, the Kendra sarkar, the central government. The government including the governance and the administration. So all the time we are talking about the politico-administrative system. The politico-administrative system, that the politico aspect is the, what do you mean by the politico? It is the political, that is the Rajniti. And I have explained you the definition of, uh, Rajniti. So the Rajniti, what kind of Rajniti you are doing? You are giving maximum benefits to the public, to the people of your country by deriving the authority from the constitution. By deriving the powers from the constitution, you are serving maximum to your country, men, it, your, you are doing good governance. So your government is good. It is the government aspect. It is the governance aspect. It is a part of the government. It is a part of the central government. Next one is the administration. That how much your machinery is effective, how much responsible they are towards the people, how much responsive you are having system. Okay, you are very quick, you are having call centers, they are very quick in the grievances redressal. So you, you are very, very responsive. But, but why you are so quick? Why you are so responsive? Because you are having ideals, you are having ideals that you need to serve the nation in a best manner. It is your governance. Okay? It is your governance. वो सुशासन। और यार बात समझ में आई?
Yes, sir.
तो वो वही बता रहे हैं यहाँ पे कि it is a chief policy formula, क्योंकि गलती कर जाओ ना साला, एक तरफ मैं कैबिनेट भी बोल रहा हूँ, एक तरफ मैं गवर्नमेंट भी बोल रहा हूँ, और फिर आप करेंगे सर ने तो खुद ही पढ़ाया अब तक कि council of minister is the government. मैंने हर बार ये कहा है कि एक तरह से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही सरकार है जो हमें दिखती है, मंत्री प्रधानमंत्री ऐसा बोलता हूं मैं।
सरकार।
तो अब यहाँ पे वर्ड आ गया है कि चीफ फॉर्मुलेशन ये किसी की कुछ है ना, तो ये केंद्र सरकार की प्रमुख नीति बनाने वाली संस्था है। इसका मतलब केंद्र सरकार कुछ और है और ये संस्था कुछ और है। तो central government is a larger aspect I guess, not no I guess it is for sure it is a larger aspect.
Yes, sir. Yes, sir.
उसके डिफरेंट आर्म्स हैं, डिफरेंट डायमेंशंस हैं। ओके, उसका एक डायमेंशन के तौर पे बात हो रही है कि it is a chief policy formulate, it is a body, it is a chief policy formulation body of the central government.
Yes, sir. Yes, sir.
That is, I am talking about the cabinet.
Yes.
Uh, because I am talking about the first grade ministers, that is the cabinet ministers.
Cabinet minister.
It is the supreme executive authority, again that is of the central government.
Of the central government.
Central government की ये सुप्रीम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है। अब फिर वही बात आ गई, कैबिनेट ही तो एग्जीक्यूट करेगी हर चीज़ को।
हाँ जी।
सभी कैबिनेट मिनिस्टर्स मीटिंग में आए, एक डिसीजन लिया गया, डिसीजन लेकर के कानून पास हुआ, कानून पार्लियामेंट में पास हुआ। अब उस कानून को ज़मीन पर उतारना है तो कैबिनेट मिनिस्टर्स अपने अपने एमओएस को, अपने अपने डिप्टी मिनिस्टर को जा करके बोलेंगे इसे ज़मीन पे उतारना है।
Yes sir.
तो फिर सही मायने में ज़मीन पे उतारने का काम कर रही है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, लेकिन सब कुछ ज़मीन पे उतरवा रही है कैबिनेट।
Cabinet.
सो फिर चीफ एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कौन हो गया? Cabinet. Cabinet is the chief executive, ये मुख्य कार्यकारिणी है देश की, कार्यकारिणी यही कार्य करती है, इसलिए ये हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग है, चीफ पॉलिसी फॉर्मुलेटिंग बॉडी है, ये चीफ डिसीजन मेकिंग बॉडी मैंने बता दिया, ये chief executive authority of the country है।
Yes sir. Yes.
ओके, ये है।
Yes sir.
आगे ये chief coordinator of central administration है। अब फिर से इनकी बात आ गई, अब यहाँ पे आप फिर क्लियर हो गया कि एडमिनिस्ट्रेशन कुछ अलग होता है, ये कुछ अलग है, ठीक।
हाँ जी sir.
अब जो पूरी की पूरी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन है, पूरा केंद्र प्रशासन है जो, जिसमें सारे आईएएस भी आ जाएँगे, सारे आईपीएस भी आ जाएँगे, आईआरएस आ जाएँगे, आईएफएस आ जाएँगे, एवरीथिंग will be there पूरा।
Yes sir.
और सिर्फ ये नहीं आएँगे, पूरा नीचे तक एसएससी ले, लेवल से लेके पूरा क्लरिकल तक, पूरा का पूरा नीचे से ऊपर तक जो पूरा अपरेटस है, ये केंद्र का प्रशासन है, ठीक है।
Clerical तक। Yes sir.
तो कई बार आप लिखते देखते हैं ना कि वो छोटा सा आपका नाम सर्टिफिकेट पे गलत कर दिया तो आप क्या कहते हैं, दफ्तरी गलती हो गई या प्रशासनिक गलती है। It is administrative mistake. तो पूरा प्रशासन पूरा जो है, it is there is state administration and there is a central administration. तो पूरा का पूरा जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन है उसके चीफ कोऑर्डिनेटर तो फिर यही हुए ना, क्योंकि chief highest decision making, chief for policy formulating and chief executive authority cabinet ministers हैं। तो जब सारी मीटिंग ही कैबिनेट की हुई, सारे निर्णय वहाँ लेकर गए, तो इन्होंने आकर के अपने मिनिस्टर ऑफ स्टेट और अपने डिप्टी मिनिस्टर्स को बताया। उन्होंने अपने अंदर अपने नीचे, जैसे एक पूरी कैबिनेट मिनिस्ट्री में, जैसे cabinet minister, minister of state, फिर डिप्टी मिनिस्टर और उसके ऊपर मान लीजिए इनके नीचे दो सीनियर सेक्रेटरीज, फिर उसके नीचे जॉइंट सेक्रेटरी, then दो एडिशनल सेक्रेटरीज जो आप लोग बनेंगे जब अगर आप लोग आईएएस बन के सीनियर पोजीशंस पर जाएँगे। तो सात आठ लोगों से मिलके ये मेन एक मिनिस्ट्री होती है। तो ऐसे में आपने अपने मिनिस्टर ऑफ स्टेट को कम्युनिकेट किया, देन डिप्टी मिनिस्टर, वो लोग फिर फर्दर इन सेक्रेटरीज को कम्युनिकेट कर रहे हैं, वो लोग फिर फर्दर, क्योंकि इनके हाथ में सारे डिपार्टमेंट, एक मिनिस्ट्री के कई डिपार्टमेंट होते हैं, आई बात समझ में, वो लोग फिर सारे आगे फर्दर फर्दर उन लोगों को कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो सर्कुलर आते जा रहा है, ऑर्डर आते जा रहा है, बिल्कुल निचले स्तर तक पूरा आ गया वो। तो ये जो पूरा सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन है, इसके चीफ कोऑर्डिनेट किसने किया?
Cabinet.
कोऑर्डिनेट किसने किया? कैबिनेट ने। तो cabinet is the chief coordinators, ठीक है, they are the chief coordinator.
Yes
ये कोऑर्डिनेट करते हैं हर चीज़, यही बताते हैं, सारी चीज़ को आगे लेके जाते हैं। लॉ से जुड़ी सारी कार्रवाई भी ये करवाएँगे, सारी के लॉ बन के आ गए, चलो अब इसको इम्प्लीमेंट करना है, चलो स्टार्ट करो स्टार्ट करो, तो ये सारा काम ये करवाएँगे। Okay, they are the chief coordinator. They are the advisory body to the president. Cabinet is the advisory body to the president. अपन कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से चलेंगे प्रेसिडेंट, बट सही मायने में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास पावर इन थ्योरी है, but power in practice, practically वो पावर अभी मैंने आपको बताया, मीटिंग्स किसकी होती हैं? कैबिनेट की। तो उसी मीटिंग में जो लिया निर्णय हर कैबिनेट मिनिस्टर ने जाके अपने मिनिस्टर ऑफ स्टेट को और डिप्टी मिनिस्टर को बताया, तो मतलब फैसला काउंसिल ऑफ मिनिस्टर तक पता लग गया। तो अब ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के नाम पर फैसला कम्युनिकेट हो जाएगा प्रेसिडेंट को, तो प्रेसिडेंट की एड एंड एडवाइस भी हो गई, तो एक तरह से कैबिनेट ही करती है। आई बात समझ में? तो ये, ये चीफ, ये advisory body to the president, और प्रेसिडेंट इनकी एडवाइस से बाइंड है, इनकी एडवाइस से बाइंड। ये चीफ क्राइसिस मैनेजर है। ऑब्वियसली हमने हर बार कहा है कि council of minister headed by prime minister, council of minister headed by prime minister, और prime minister is the chief crisis manager, मैंने ऐसा पढ़ाया। लेकिन प्राइम मिनिस्टर मैंने आपको फिर पढ़ाया कि बार बार उनका नाम अकेले नहीं आ रहा, उनका नाम आ रहा है council of minister headed by prime minister. तो मतलब प्राइम मिनिस्टर कभी अपनी कैबिनेट से मुक्त नहीं हो सकते, उन्हें कैबिनेट के साथ ही चलना है। तो फिर सही मायने में चीफ क्राइसिस मैनेजर अकेले प्रधानमंत्री हुए या पूरी कैबिनेट हुई? कभी भी सुना प्रधानमंत्री ने फैसला ले लिया कृषि कानून का? आपने सुना केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कृषि कानून लाने का फैसला लिया, ठीक है।
Yes sir.
केंद्रीय केंद्रीय मंत्रिमंडल का आज प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मीटिंग हुई, जिसके तहत नए नवीनतम कृषि कानून लाने के फैसले लिए गए। ऐसा पढ़ते हैं ना अलग-अलग वेब चैनल पे, साथ में टपटपा के लिखा भी आने लग जाता है ना, तो यही सिस्टम होता है। ऐसा कभी सुना देश के प्रधानमंत्री ने नए कृषि कानून लाने का आज फैसला लिया जो कि अब पार्लियामेंट में चला गया या जो राष्ट्रपति का एडवाइस हो गया? ऐसा नहीं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बात सुनी। तो कैबिनेट की मीटिंग होती है, उसे हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर, वहाँ पे सारे फैसले लिए जाते हैं और वही फैसले आगे बढ़ते हैं। तो फिर सही मायने में जब भी कोई इमरजेंसी सिचुएशन आ गई, जैसे आप देखेंगे कि कभी अगर कोई टेररिस्ट अटैक हो गया है या किसी तरह से कोई ड्रॉट्स आ गए हैं, फ्लड आ गए हैं, या मान ही लीजिए कहीं पर कोई प्रोटेस्ट चल रहे हैं, आप देखेंगे, आपने हमेशा सुना होगा कि इमरजेंसी में कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई।
Yes sir.
ये वर्ड ऑलवेज आप अखबार में पढ़ते हैं या आप, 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 आप टीवी पे रोज सुनते हैं कि प्रधानमंत्री ने इमीडिएटली इमरजेंसी में कैबिनेट मीटिंग बुलाई रात के 11 बजे, और कैबिनेट में फटाफट ये फैसला लेकर के, जैसे एबोलिशन ऑफ 370 वाला जब केस था, आपने देखा होगा क्या भगदड़ी मच रही थी, इधर उधर भाग रहे थे, कैबिनेट की मीटिंग फटाफट बुला बुलू के सब कुछ इन्होंने कर करा भी दिया, तो कैबिनेट की मीटिंग बुलाई जाती है। आई बात समझ में? तो फिर चीफ क्राइसिस मैनेजर कौन हो गया? कैबिनेट ही हुई एक तरह से। ओके, Legislative and financial matter में सारे निर्णय कौन लेती है? कैबिनेट ही लेती है। जुडिशियल मैटर में नहीं ले सकती, क्योंकि वो तो फिर कोर्ट है ना अपने पास। We have court of law, that is high court, district court another, and we have court of justice also, that is a supreme court. Okay, so legislative and financial affair affair में अफेयर अफेयर भी कह सकते हैं, लेजिस्लेटिव एंड फाइनेंशियल अफेयर में मैटर में कौन डिसीजन लेती है? कैबिनेट। और जुडिशियल अफेयर में ये नहीं ले सकती, उसके लिए we have judiciary. ये बात क्लियर हो गई। इसके बाद कंट्रोल द हायर अपॉइंटमेंट्स, सारी हायर अपॉइंटमेंट्स कौन कंट्रोल करती है? कैबिनेट, क्योंकि कैबिनेट में कैबिनेट कमेटीज होती हैं। देखो, एक होती हैं पार्लियामेंट्री कमेटीज, एक होती हैं कैबिनेट कमेटीज। मैं आज आपको कैबिनेट कमेटीज के बारे में पढ़ाऊंगा बहुत अच्छे से, और हमेशा इन्हें पार्लियामेंट्री कमेटी से अलग रखना, और इस पर क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि इस बार जब नई सरकार बनी थी बीजेपी की 2019 में, उन्होंने दो नई कैबिनेट कमेटियां बनाई हैं, वो अपने आप में इंपॉर्टेंट है। एक उन्होंने एम्प्लॉयमेंट एंड ग्रोथ को लेकर के, एक स्किल डेवलपमेंट को लेकर के, सॉरी, एक डिसइन्वेस्टमेंट एंड ग्रोथ को, इन्वेस्टमेंट एंड ग्रोथ को लेकर के बनाई, और एक स्किल डेवलपमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट के रिलेटेड बनाई। ये दो नई बनाई हैं और टोटल आठ कैबिनेट कमेटियां बनाई गई। ऐसे में क्योंकि कैबिनेट कमेटी में एक कमेटी होती है cabinet committee of appointment, cabinet committee of appointment, उसमें prime minister and home minister होते हैं। ये है सबसे हाईएस्ट अपॉइंटमेंट लेवल की बॉडी, जो सारे नेम्स प्रपोज करने हैं वो इस बॉडी के द्वारा होते हैं। जितनी भी बड़ी बड़ी पोस्ट मैं आपको उस दिन से बता रहा हूँ ना, जिन्हें प्रेसिडेंट वारंट ओपन करके अपॉइंट करते हैं, वो कैबिनेट कमेटी ऑफ अपॉइंटमेंट उनके नेम जो है वो प्रपोज करते हैं प्रेसिडेंट को। लिफाफा इधर इधर ही सही जाता है। ये लोग नाम लिख के पर्ची पे लिफाफे में डाल के मुहर भारत सरकार की लगा देते हैं, उसको ऐसे खोलते हैं राष्ट्रपति और पढ़ देते हैं अचानक से, जैसे वो आ, फाइनल कंपटीशन में नहीं, वो इस लिफाफे से नाम निकाल के एकदम से पढ़ लेते हैं और द अवार्ड गोज टू और पता नहीं क्या। तो यही सिस्टम है। ओके, तो इस वजह से वो है तो कैबिनेट की कमेटी, तो फिर असल में देखा जाए तो कैबिनेट ही हुई, तो इसलिए कहा है कि control the higher appointments. Cabinet क्या करती है? हायर अपॉइंटमेंट, है ना, हायर अपॉइंटमेंट। अब अगर आप कहीं सुप्रिटेंडेंट लगे हैं, कहीं पर अगर आप कोई सेक्रेटरी लगे हैं, कहीं पर आप क्लर्क लगे हैं, अब वो तो नहीं ना प्रधानमंत्री और गृह मंत्री बैठ के राष्ट्रपति को देंगे कि लिफाफा खोलो इनका। ऐसे तो फिर चौबीसों घंटे बाथरूम में, रसोई में, हर समय राष्ट्रपति लिफाफा ही खोलते रहेंगे, तो इतने लिफाफे खोलेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। इसलिए वर्ड कभी लिखना, हायर अपॉइंटमेंट वर्ड नहीं भूलना। और हायर का मतलब ये नहीं है कि कुछ लोअर एम्प्लॉयमेंट भी है। लोअर और हायर अपॉइंटमेंट यहाँ पर होता है कि आपका वर्क प्रोफाइल आपको सर्व किस कैपेसिटी में करना है। ये ऊंच नीच वो वाला ऊंच नीच नहीं है, ये हायर और लोअर दूसरा वाला। जैसे अपर डिवीजन क्लर्क होता है यूडीसी, जैसे लोअर डिवीजन क्लर्क होते हैं एलडीसी, तो वो एग्जाम होता है एलडीसी का यूडीसी का। आई बात समझ? वहाँ पे वो उस जॉब में जाके ये नहीं सोचता रहेगा कि मैं बड़ा लोअर हूँ और वो बड़ा हायर है। ये लोअर हायर यूटिलिटी से है, जैसे आप नीचे लोअर पहनते हो ऊपर अपर, है ना। तो उसको इज्जत रखने के लिए नहीं कहोगे मैंने नीचे अपर पहना ऊपर लोअर, ये यूटिलिटी होती है। ओके, कई बार कुछ ज़्यादा दीवाने आए थे ना एम्पावरमेंट वाले, और हर बात में ही एक्शन ज़्यादा दिखाने लग जाते हैं, ये चीज़ है। फॉरेन पॉलिसी, फॉरेन अफेयर, सारे फिर वही कहानी, प्रधानमंत्री मेन फॉरेन पॉलिसी डिसाइड करते हैं, उस फॉरेन पॉलिसी को कंडक्ट देश के स्तर पे करते हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर।
Yes sir. Yes sir.
और सही मायने में ये सब हो कहाँ रहा है? कैबिनेट में ही।
Cabinet में।
कैबिनेट में पूरा निर्णय लिया जाता है। कैबिनेट में एग्रीकल्चर मिनिस्टर आके बैठे हैं कि देखिए सर, अभी किसानों की भारत में हालत ऐसी है, डब्ल्यूटीओ का वो जो निर्णय है जिसके तहत ये कहा जा रहा है कि भारत में विदेश से आने वाली सभी कृषि पदार्थ आने दीजिए निःशुल्क मुक्त, मैं जो देख पाया हूँ मैं नहीं अलाउ कर सकता, मेरी मिनिस्ट्री ये देख पाई है कि अभी हमारा किसान अभी इतना सशक्त नहीं हुआ कि हम इंटरनेशनल कंपटीशन के लिए उसे पूरा खोल दें। तो अब फॉरेन पॉलिसी बनाते समय ये फैसला किसी कृषि मंत्री से बात करनी कि नहीं, और वो घर पे बैठे हुए हैं या वो वहीं बैठे हुए हैं, इसको क्या पूछना है, तो फॉरेन पॉलिसी का मैटर है। सारे कृषि पदार्थों के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता खोल दो, मतलब पूरा कंपटीशन करा दो, इसको मुक्त व्यापार चलने दो, डब्ल्यूटीओ ने कहा, तो फिर तो हो गया। और जब एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री सफ़र करेगी तो क्वेश्चन फिर आप एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, इसी तरह से ट्रेड एंड कॉमर्स मिनिस्ट्री, इसलिए ट्रांसपोर्ट एंड, uh, शिपिंग और अदर मिनिस्टर, सबको पूछ के बात करके फिर एक्सटर्नल पॉलिसी बनती है। समझ आई बात? Defence minister, external affair minister, finance minister से बात करनी कितनी ज़रूरी है कि भाई किस किस चीज़ को अपन ने सेंसिटिव लिस्ट में डालना है, किस किस को नहीं डालना है, किधर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने हैं किन आर्टिकल्स में, किधर नहीं करने हैं, लैंड रूट का ट्रेड ज़्यादा बढ़ाना है कि भाई सी रूट का बढ़ाना है, बंदरगाह तैयार हो गए अपने कि नहीं हो गए, तो ऑल आर कनेक्टेड। तो पूरा कैबिनेट पूरा पूरा मिल के काम करता है, एक का फैसला दूसरे को, दूसरे का फैसला तीसरे को प्रभावित करता है।
हाँ जी sir.
इसलिए फिर कैब जो जो प्रधानमंत्री के नाम पे पड़ा वो वो कैबिनेट के नाम पे, तो cabinet foreign affair, foreign policy, इन सबको डिसाइड करती है। ये सारे काम करने वाले जो हैं ये हैं, ये कैबिनेट मंत्री हैं, ये कैबिनेट मिनिस्टर हैं, और ये सारे कैबिनेट की मीटिंग में बैठते हैं, सारे डिसीजन लेते हैं। तो कैबिनेट मिनिस्टर का सारा मैंने बता दिया, पता लग गया कैबिनेट मिनिस्टर की पोजीशन कि क्या होता है कैबिनेट मिनिस्टर।
Yes sir. Yes sir. Yes.
और एक बात सुन लेना फिर मुझसे कि जो लोअर हाउस में, लोकसभा में लीडर ऑफ अपोजिशन होता है ना, लीडर ऑफ अपोजिशन, वो स्टैट्यूटरी ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में, टेबल ऑफ प्रेसिडेंस में वो कैबिनेट मिनिस्टर की रैंक का होता है लीडर ऑफ अपोजिशन। इसलिए जब सुषमा स्वराज जिंदा थी, जब वो लीडर ऑफ अपोजिशन थी, तो जब पंजाब आती थी, कहीं जाती थी, तो मंत्री लेवल की सिक्योरिटी और सब कुछ साथ में चलता था।
हाँ जी sir.
इसलिए कई बारी कई बारी बीजेपी, अभी पीछे कुछ समय से आप देख रहे हैं, कांग्रेस को ये कहती पाई गई कि आपके पास तो अपोजिशन का लीडर बनाने तक की भी संख्या बल नहीं आई। आई बात समझ में? उन्होंने अपना एक अपोजिशन लीडर खड़ा किया, अधीर रंजन करके मेरे ख्याल उनका नाम था, अभी मैं भूल रहा हूँ, यही है। लेकिन वो, वो वाले कैबिनेट ऑपोजिशन लीडर वाली पोजीशन नहीं लेकर के जा पाए। वो कांग्रेस के द्वारा नियुक्त थे कि ये हमारे नेता हैं, नेता विपक्ष हमारे तरफ से। आई बात समझ में? ये लेकिन वरना कांग्रेस को इतनी भी सीटें नहीं मिली कि वो अपना ऑपोजिशन का लीडर खड़ा कर दे। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इतनी कहानी समझ में आई?
Yes sir.
इसके बाद आ जाते हैं minister of state MOS, ये दूसरे नंबर पे आते हैं।
Yes sir.